हाई गाईज कैसे आप में हूं मॉनिका और आप देख रहे हैं मेरा चैनल कोक फिद मॉनिका दोस्तों आज हम बना रहें बहुत ही बढ़िया लड़ू हम बनारें आज मेती दाने की लड़ू जो खाने में बहुत जादा स्वाध होंगे कड़वाब तो बिल्कुल नहीं होगी गी भी कम पड़ेगा अगर डाएट कर रहे हैं या ऐसे लड़ू खाना चाहते हैं जो टेस्टी तो हो साथ में हेल्धी भी हो जिनको खाने से आपकी गुट्नों में दर्थ भाग जाए आपकी शुगर कंट्रोल हो जाए आपकी गुट्नों का दर्थ चला गया शुगर कंट्रोल हो गई और लड़ू खाने वाली फीलिंग आगी सर्दी में जिसे खाके फैट नहीं बढ़ रहा है मुटापा नहीं चड़ तो यही लड़ू ह हम बनाने मेथी दान यह नहीं फैन्यू ग्रीक सीट्स जो रहती है मेथी दाना लीजिए मिकसी में पीस कर बनाएंगे दोस्तों एक बड़ी कटोरी में लिए आप डेड़ सो ग्राम से 200 ग्राम के बीच ले सकते हैं कटोरी से माप रहें तो एक बड़ी कटोरी भरके आप मे अब बड़ी के लिए पानी का नहीं हम दूद का इस्तमाल करेंगे तो आप जित्ती मेथी दाना लीए आपने एक पड़ी कटोरी भरके मेथी दाना ली थी तो इसे डेड़ गुना हम दूद आट करेंगे आप दो गुना भी डाल सकते हैं अगर जादा दूद पढ़ जाए अगर जादा दूद पढ़ जाता है तो बाद में भूनेंगे सूख जाएगा तो कोई कपराने की दूद जादा पढ़ गया इसे अब घोल कर अच्छे से मिक्स कीजे और ठककर रख दीजे इसे हम एक घंटे के लिए बिगो कर रखेंगे एक घंटा काफी रहेगा तीस मिन हम ने इसी पीसा दूद में भिगो है तो इसमे जो लेसला पन होता है स्टिकीन ऐसे होती है वह आ गई है तो वही काम करते हैं हमारे गुटनों में जो जोनों है उनमें जो चिकनाई का काम करती है और बहुत अच्छे से हमारे लिए बहुत अच्छी रहती खानी बालों के बहुत अच्छी है तो इसे जम गई है तो कोई बात नहीं अब भून लेंगे आप से दूद्ध जादा पढ़ गया था कम पढ़ गया था कोई चिंता नहीं कीजिए अब हम इसे देशी में भूनने वाले हैं और हमें लड़ू बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए इंग्रीरि साथ में लिए सोग्राफ गॉंद एडिबल गम कहते हैं इसे गॉंद है चुकि बहुत फाइदबन रहती सर्दी में लोग जब लड़ू बनाते और चीजिए बनाते तो गॉंद एड़ करते हैं तो गॉंद को मैं तल कर नहीं आइड करूंगी क्योंकि तलने से बहुत घी जाएगी इसे मैं अभी कच्ची ही मिक्सी में पीस रही हूं मिक्सी में पीस कर गॉंद का फाइन पाउडर बना लेज़े किता बढ़िया पाउडर बन गया है अब मैं जब आटा पूंगी ना इसे भी साथ भूंद को तलते तो घी पी जाती है बहुत हो जब मेथी के लड को चलिए लड़े लडू बनाते हैं इसके लिए बड़ी खड़ाई लीजिए भाइत लेकि उसमें एक कफ देसी घी डाले हमने दो कटोरी आटा लिया है और एक कटोरी मेति दाना लिया और मैंने एक कटोरी या एक कपा अपंदा जगा लिजिये उसना बहुत ही गीमें हम में हम भूनेंगे नटा तहीं कि दूसरी कटोरी है चले एक तर्थे जौने किएảiूंbol ज़ली गूंड कर दीए तो भी ख़ार्श भी आइट करती हूं अब है應該 घ्री तो लिएपनी तो जीए टूरैंगो गोंद भी डाल देंगे अब गोंद भी आठे के साथ अच्छे से भून जाएगी फ्राई हो जाएगी तब अलग से गोंद को भूनना और पीसना नहीं पड़ेगा तलना नहीं पड़ेगा बस इसे भी आठे के साथ भून लीजे आट को आप कमाज बूहनें साथ दोसरों बादाम में अड़ करोंगी बादाम मैं बारीक पाउडर बन आकर टर दर राप कर सकते हैं तो इसे भी मिक्से में मैं एक कटोरी बादाम है इसे भी पीस रही हो है जब आटा भूंच जाएका तो यह अड़ कर दूँगी कि आप आठे को लगातार चलाते हैं कि आप आठा छोड़ देते ना चलाना तो तले से जो टच हो रहा होता है वो थोड़ा जादा ब्राउन हो जाता है तो आप अच्छे से मिक्स करते हुए आठे और गोंद को साथ ही साथ भूनते रहे हैं कि 15-20 मिनट में आठे बहुत अच्छे भून गया है तो मुझे टोटल 15-20 मिनट लगे कमाच पर मैं इसे लगातार चलाता है भूनती रही हूं अब अगर भी मिक्स नहीं करेंगे तो तले से आठा जल जाता है तो अच्छे से मारा आठा भून गया है तो आप इसमें बादाम जो हमने पीस कर रखे आड़ कर देते हैं आठा बहुत गर्म है कढ़ाई गर्म है तो इससे क्या होगा जो हमारे बादाम भी है वो भी बहुत अच्छे से पुन जाएंगे तो इससे भी अच्छे से मिक्स करें पांच मिनट अब तो मैं गैस को बंद कर रही हूं क्योंकि हम अब हमारा नारियल भी जा रहा है इसमें एक गोला है जो कद्वस किया हुआ है तो अगर आप नापेंगे तो यह दो कटोरी के करीब है तो इससे भी मिक्स कर देते है नारियल चुकी ड्राई होता है तो एकदम से यह कूक हो जाता है आप इसे अलग से तलेंगे तो जल जा निकाल लेती हूं दूसरे बरतन में लड़ूं का हमारा बेज रेडी है इसमें आटा है गोंध है नारियल है बदाम है सारी पौस्टिक चीजें और जो की हमारे लिए बहुत फाइदेमन है तो अब हम मेथी दाने को भी भून लेते हैं कि अब उसी कड़ाई में आदा कप घी डाली आदा कप काफी रहेगा पहले हमने एक कप डाला था मैं आदा कप आएट कर रही हूं टोटल डेड़ कप घी लगा मुझे लड़ू बनाने में इतने सारे गीजे गर्म कीजे और इसमें मेथी बूनेंगा तो इसके मेथी का जो हम कि अब मेथी को पहले थोड़ा तेज आज पर भूनिए और बाद में आज को कम कर सकते हैं अभी थोड़ी आज तेज रखी विए ताकि खूब अच्छी से बुनाई हो जाए उसमेथी की क्या खासियत रहती है कि मेथी घी घी एब्जॉब नहीं करती जादा बहुत कम घी करती है तो अगर आप ज्यादा लगी डालनेंगे तो अच्छे नहीं बनेंगे लड़ू कि मेथी भूनिए स्टार्ट हो गई और बिखर नीवी स्टार्ट हो गई है इसे तब तक भूनेंगे जब इसका रंग तोड़ा और डार्क हो जाएगा तब तक भूनेंगे टोटल 10 मेथी को भूनिए मैंने पहले तेज आंच पर और फिर मीडियम फ्लेम पर कम नहीं कि आंच को मैंने मीडियम से हाइट पर मैंने लगातार चला दे मेथी को भून लिया है देखिए कित्ती अच्छे से भून की है मेथी एक दम बिखर गए है दानेदार हो गई है और इसका क किशमिश बिल्कुल नहीं अच्छी लगती तो यह एक ऐसे ही और आपको किशमिश नहीं पसंद तो आप स्किप कर दीजे रेसिपी में कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर आपको अच्छी लगती तो जरूर आट कीजे बहुती फायदेमंद होती है किशमिश भी अधि दिमाग को तेज और तरो ताजा रखने के लिए और मूड भी अच्छा रहता है इसके लिए मैं मगज आड़ करने हूं यह आप मगज है यह तर्वूस के बीज में आड़ करनी हूं तो जो भी चारों मगज में से जो मगज आपके पास रखा है चारों रखे तो भी में आठे वाले मिक्सचर में आड़ करनी हूं देखे में पास कोई बड़ी कड़ाई इस्तेमाल कर रही हूं बड़ी कड़ाई में मिक्सिंग के लिए च्छा फ्लेवर होता है इसमें उपर से लाइची की जूरत नहीं है आप ऐसे ही बनाईए दोस्तों खूब अच्छे से आप चाहें तो लड़ूं में अभी आप पिसी भी चीनी मिला सकते हैं उससे आप लड़ूं को बान सकते हैं घी और चीनी मिलाकर लेकिन मैं गुड के साथ लड़ू बना रहे हैं ताकि मारे लड़ू और भी नूट्रीशिएस रहे हैं शुगर पेशेंट्स कहते हैं हम लड़ू कौन से खाएं तो यह जरूर लड़ू खा सकते हैं इसे शुगर भी कंट्रोल होगी तो दिखिए मैं इसमें 400 ग्राम गुड आट कर रही हूं या आप 2 कप के करीब कूट लिया है दो कप के करीब गुड लीजिए फिर नापकर 400 ग् आप फिर में तो कम रखनाने तो गुड यह जरू जाएगा जब थोड़ा सब्साइब कर देंगे को कि यह गुडा मारा मेल्ट हो गया है और काफी रत तक मेल्ट हो गया बीच में लेकिन सक्थ को टुकड़े मुझे दिख रहे हैं फिर भी मैंने गैस बन कर दी हो कि मैं पकाना नहीं चाहती गुड़ को अब गर्म कड़ाई में आप लगातार मिक्स करते रहेंगे तो गुड़ हमारा बहुत अच्छी से पीगल जाएगा सारा का सारा मिक्स कर दीजिए अब गुर्म है क्यूंकि हमने गर्म किया तब यह तो इसे आप द्यान से आट कीजिए और जब यह गर्म हो तभी आप इसे मिक्स कीजिए लटुम में अकर आप ऐसी छोड़ेंगे थंडे हुने के इनतजार करेंगे तो कढ़ाई में देखिए मैंने गुर् गर्म लग रहा है तो मैं बीच-बीच में हाथ से और बीच-बीच में मैं इस तना से पल्टे से मिक्स करती रहोंगी और ठंड भी है मौसम तो गुर्ड जमना स्टार्ट हो गया आप देख सकते हैं किनारों वाला गुर्ड जो है वो जम रहा है से हाथ से छुड़ाई और इस अच्छे से मिक्स कीजिए गुर्ड बहुत अच्छे से मिक्स हो गया अब थोड़ा से लड्डू बना कर देखते हैं दिखने में बिखरावा लग रहा है लेकिन क्यूंकि इसमें मेथी दाना लेस है इसमें गोंद है तो इसके लड्डू बन जाएंगे आप इसे हाथ से तो लड्डू जरूर जोड़ जाएगा देखे इस तरह से हमारा एक लड्डू तो देखे बनके रड़ी हो गया है और कितना माउथ वाटरिंग लग रहा ना देखके दिल कर रहा है कि अभी खाने ऐसे ही आप सारे लड्डू बना लीजे जब यह मिक्सर गर्म हो तभी आप इसे ठंडे होने का ना इंतजार कीचे नहीं तो लड्डू नहीं अच्छा से जुड़ेंगे बस आप मुठ्यों में दबाईए गोला बनाईए और हमारा लड्डू बिल्कुल बनकर रेडी हो जाएगा खाने में बहुत स्वाद होगा बनाने में तो मुझे मज़े आपके स्किन ब्राय हो रही है तो यह बहुत ही अच्छी मेथी दाना गुणों की खान होता है दिखे मैंने तो यह जटपट बनने वाले लड्डू बना ली है जिने बनाना नसर्फ असान था बलकि इसको बनाते वे दोस्तों हमने घी का चीनी का नहीं इस्तेमाल किया गी वो भी रेसिपी जरूर ट्राई करें आपसे फिर मिलोगे नई रेसिपी इसके साथ हाँ वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया